तत्मा करके कुछ अफवावा करके एक चोटी जी हुई है एंड पुलिस ने और सेविल एड्मिनिस्टेशन ने इसनों कंट्रोल कर लिया है लोकानू अफील एही है कि किसी भी तरीके दी अफवादे उपर द्यान ना दें फ्लैग मार्च असी शेहर दे विच कर रहे हैं डी करते है उस तो बच्के राइण दे आ अब्हाया थी शेहर दे आ माहौल बना के रखन दे विच एड्मिनस्रेशन ने कल्क लेकिन फिलाल जडिधा में जु एम है वह शेहर दे विच शांथी बना के रखन आधा यह ते मीडिया नू भी अपील एही है कि सेहर दे विच अप सबतों इंपॉर्टेंट चीजी हों दिये शांती शांती पब्लिक बनाके रखे किसी अब छोटी जी अफ़वानों लेके गल बदगी सीगी जिसनों की मौके थे पुलिस ने और एड्मिनिस्टेशन ने सिविल एड्मिनिस्टेशन ने कंट्रोल कर लिया एसेसपी साब भी थे ने डीसी मैडम भी थे नदे ड्यूटी मेजिस्टेट भी हैं पुलिस फोर्स भी थे लगी हुई है यह असी फ्लैग मार्च भी शेयर दे विच कड़न जा रहे हैं सारा कुछ जाबते अनुसार होंदा है इस दी ऐसी परताल भी कर रहे हैं करांगे लेक अपील है कि संयम बनाके रखन अफवामा दे उपर द्यानना देन एड्मिनिस्टेशन दा साथ देन असी हर एक तरीके दी कोई किसी दे खिलाफ कारवाई बंदी है ओ करांगे यह किसी ने गलती कीती हुई उससे दे खिलाफ कारवाई करांगे जे शेहर दे विचे माहौल अपनी जड़ी पीस कमिटी थी मीटिंग है ओ डीसी मैडम ने बुला ली है सारे ही जड़ी जड़ी जथेवंदिया हन उनानों भी अपील एही है कि शेहर दा शेहर दे विच इड़ा माहौल है उसनों शांती पूरबग बनान दे विचे एडमिस्टेशन दे पीस सब तो इ पीस कमिटी थी मीटिंग करांगे तो नों भी बलावांगे एंड पत्याला शहर एक रॉयल शहर है इते हमेशा शांती रही है ते लोका नों अपील एही है कि दोनों दोनों जनने भी गुरूपस हैं जथेवंदिया हैं वो शांती बना के रहे हैं